ये है विविध भारती।
Ujale Unki Yaadon Ke. Ujale Unki Yaadon Ke.
जी हाँ, आगे हैं वो इंसान जो उठे हैं गरीबी से, जिनके दिल में दर्द है गरीबों के लिए।
मेरे डेढ़ सौ स्टूडेंट तैयार वहाँ बैठे थे और मैंने उनको पढ़ाना शुरू किया सर। रात बारह बजे से लेकर सुबह छः बजे तक मैंने उसको पढ़ाया। ये तीन महीने लगातार पढ़ाता रहा। मेरा पूरा बैच पास, फ़र्स्ट क्लास में पास हुआ सर।
निखर के आती है उनकी एक मुकम्मल शख्सियत जो कहती है कि हाँ, ये वो इंसान है जिसने ज़िंदगी को समझ लिया है।
किसकी कब्र पे रो रहे हो? देखो चारों तरफ़, यहाँ भी कोई किसी की माँ है, कोई बहन है, भाई है। इस शहर खामोशा में मिट्टी के ढेर के नीचे सब दबे पड़े हैं। आज उनकी तो कल हमारी बारी है।
उसने जेल में मेरे बेटे को मार डाला।
ज़िंदगी जहाँ संजीदगी का नाम है, वहीं पर थोड़ी सारी मस्ती भी ज़रूरी है।
मांग वो मांग के जिस मांग ने दिल मांग लिया और टांग वो टांग के जिस टांग ने दिल टांग लिया तो बताओ मेरी पगार कितनी हुई?
पगार?
एक लॉरी के पीछे लिखा हुआ था कि बुरी नज़र वाले तेरा मुँह काला। अगर वो लारी तुम्हारे मुँह पे चढ़ जाए तो तुम्हारे मुँह का रंग कैसा होगा?
पर मेरे मुँह पे क्यों चढ़ेगी?
एक ऐसा किरदार जो हिंदी सिनेमा जगत के हर किसी रोल में बखूबी फिट हो सका, चाहे वो संजीदा रोल हो, चाहे वो मजाहिया रोल हो या किरदार हो किसी विलन का।
और कितने दरवाजे बंद करोगी सलमा? मैं तुम तक पहुँचने के लिए दुनिया का हर दरवाज़ा तोड़ डालूँगा।
खुदा से डरो, उसके कहर से डरो।
मैं ना किसी खुदा को मानता हूँ ना उसके कहर को जानता हूँ, बल्कि जो मेरी बात नहीं मानता मैं खुद उसके लिए कहर बन जाता हूँ।
और आज आपके साथ रूबरू हो रहे हैं Kader Khan.
साहेबो, मैं आ गया।
कादर साहब, बहुत बहुत स्वागत है इस प्रोग्राम में और इस लंबी बातचीत में।
नवाजिश मेहरबानी आपकी, आपने मेरा इस्तकबाल किया।
और मैं आपके इस्तकबाल का इस्तकबाल करता हूँ।
बहुत शुक्रिया। कादर साहब, आपको लंबे अरसे से हम फिल्मी पर्दे पर देखते आ रहे हैं और आपके बहुत सारे चाहने वाले पूरे देश और दुनिया में मौजूद हैं जिनसे इस वक्त हम मुखातिब हैं।
जी।
तो यूँ लगता है कि शुरुआत एकदम शुरू से ही की जाए कि बचपन आपका कहाँ बीता और किस तरह का बचपन था और कितने शरारती हुआ करते थे आप?
बचपन भी बचपन की तरह नहीं गुजरा है।
जी।
देखिए, वो क्या है कि मेरी पैदाइश जो है वो काबुल की है, अफ़गानिस्तान।
अच्छा।
अब वो भी अफ़गानिस्तान के किसी रिमोट इलाके में रहते थे। मेरी वालदा थी, मेरे वालिद थे जो मुल्ला भी थे, पढ़ाते भी थे लोगों को, अरबी के आलिम भी थे, बहुत बड़े अच्छे खासे नामवर आलिम थे। मगर मेरे घर में एक ऐसा सानहा परेशानी, मुसीबत होती रहती थी जिसकी वजह से मेरे घर का माहौल बड़ा हिल गया था।
जी।
गुर्बत तो एक थी, गरीबी का तो कोई इलाज ही नहीं दुनिया में, आज तक दुनिया नहीं ढूंढ सकी है।
बिल्कुल। कोशिशें जारी हैं।
पता नहीं वो कोशिशें हैं या नहीं हैं, बहरहाल वो दुनिया खुद समझती है उस बारे में।
<laughs> जी।
ये क्या कोशिश हुई कि हर कोशिश में अमीर आदमी ही अमीर तर हो जाता है और गरीब आदमी वहीं खड़ा रह जाता है।
जी जी।
मैंने गरीबों को हमेशा गरीबी पाया है। बहुत किसी ने बहुत मेहनत की तो वो थोड़ा सा उसकी जेब में कुछ नहीं था तो अब पचास रुपए आ गए हैं सर, इतना फ़र्क हुआ है बस।
जी जी। जी।
अच्छा, गुर्बत के साथ साथ मेरे घर में एक दिक्कत ये थी कि मुझसे पहले मेरे तीन भाई थे, वो आठ साल की एज को पहुंचते थे और गुजर जाते थे।
ओहो।
मेरे तीन भाई, मतलब एक का नाम शम्सुर रहमान था, एक का नाम हबीब रहमान था, एक फजलुर रहमान था। ये मुझसे पहले हो हो के आठ आठ साल की एज में ही ये फौत हो गए। अब मेरी वालदा एकदम बौखला गई, चौथा नंबर मेरा था। अच्छा, चूंकि मेरे वालिद का नाम अब्दुल रहमान था तो मेरे भाइयों का नाम उनके नाम से राइमिंग करता हुआ फजलुर रहमान, शम्सुर रहमान, हबीब रहमान था।
जी।
पहले तो मैं हुआ तो मेरा नाम अब्दुल कादिर रखा गया, वो राइमिंग से बाहर निकाला उसे।
जी।
और उसके बाद मेरी वालदा बौखला सी गई, उनको लगा कि ये यहाँ की हवा जो है मेरी औलाद के लिए अच्छी नहीं है, साजगार नहीं है, इसलिए मैं अपने बच्चों को यहाँ के लेके भाग जाना चाहती हूँ।
जी जी। जी जी।
अब बच्चों में क्या मतलब, मैं अकेले ही था, अब कहाँ जाते गरीब लोग, काबुल से कहाँ जाएंगे? दिक्कतों में, मुसीबतों में, धोखे धक्के खाते हुए वो अफगानिस्तान से हिंदुस्तान आ गए सर।
अच्छा।
और हिंदुस्तान से भी बम्बई जैसे शहर में, उस ज़माने में बॉम्बे था,
जी, ये किस साल की बात होगी अंदाज़न?
साल में मुझे खुद पता नहीं है।
जी जी।
तो मेरी उस वक्त उम्र शायद एक साल रही होगी, और लोगों के कि जब मैं पैदा हुआ था शायद उस साल फिल्म पुकार रिलीज हुई थी सुराब मोदी की, ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है।
हम्म हम्म। क्या बात है, तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है। जी।
और मैंने कुछ लोगों से चेक किया तो उन्होंने कहा सही है।
तो यहाँ भी फिल्म एक तरह से रेफरेंस पॉइंट बनती है आपकी उम्र का।
<laughs>
ताल्लुक पुराना है।
मतलब पैदाइश का ताल्लुक है।
<laughs>
अब बम्बई आने के बाद बम्बई की सबसे गंदी जो स्लम एरिया है, कामाटीपुरा पहली गली, वहाँ हमारा जाके कयाम हुआ, हम वहाँ रहने लगे।
हम्म हम्म। जी।
अब गरीब, अब स्लम का एरिया, और वो जो धारावी भी उसके मुकाबले में जन्नत कहलाई जा सकती है।
जी।
ये बस ऐसे माहौल में हम पले और इतना गंदा माहौल था वहाँ पर। दुनिया का कौन सा ऐप था जो वहाँ नहीं होता था।
जी जी जी।
इस माहौल में ज़िंदगी स्टार्ट हुई है। कैसे जिए मुंबई जैसे शहर में तो पैसे की ज़रूरत पड़ती है।
जी।
तो मेरे वालिद जो थे वो मेरे घर के माहौल के लिए वो साजगार साबित नहीं हुए, वो मेरे घर के खर्चे का बोझ नहीं उठा सके सर। फाका मस्ती भूख इसमें जी जीते रहे।
जी।
तो कुछ दिनों बाद ये हुआ कि घर में बहुत तनाव हो गया और मेरी वालदा और मेरे वालिद का तलाक हो गया था।
जी।
ये ज़िंदगी का पहला झटका था, मैं शायद दो साल का था।
जी।
इतने में मेरे नाना वालदा की वालिद और मेरे मामू जो मेरे वालदा के भाई थे वो आए और उन्होंने आके मेरी वालदा से कहा कि एक पठान औरत खूबसूरत, लंबी चौड़ी कल्लाश एकदम, और इस गरीबी वाले माहौल में और इस गंदे माहौल में तन्हा तो नहीं जी सकती है, ये दुनिया का उसूल है, इसलिए आपको बेहतर यही है कि आपको दोबारा शादी करनी होगी।
जी।
और उन्होंने बाई फोर्स मेरी वालदा की दोबारा शादी करा दी सर। वो मेरे वालिद थे, वो स्टेप फादर, वो एक कारपेंटर थे, मुंबई के मशहूर कारपेंटरों में से थे, और वो जो है मेरे स्टेप फादर सौतेले बाप की शक्ल में मेरी ज़िंदगी में आए। ये दो ही साल की ज़िंदगी में हो गया सर ये।
इतनी सारी उथल पुथल।
<laughs> लोग आज का क्लाइमैक्स देखते हैं, लेकिन वो नहीं देखते कि प्रोलोग में क्या क्या पड़ा हुआ है कहानी के अंदर।
जी। हम्म। सही बात है, इसीलिए तो हम आए हैं।
<laughs> आपके आने से वो जख्म धुल तो नहीं जाएँगे ना सर।
<laughs> सही कह रहे हैं साहब आप।
खैर, अब इन्हें एक माँ, दो बाप, एक सगा, एक सौतेला, उनके बीच ज़िंदगी गुजरने लगी। लेकिन वो साहब भी, ये जो कारपेंटर हजरात होते हैं, जितने भी लोग हिंदुस्तान में काम जानते हैं, मोटर मैकेनिक हो या कारपेंटर हो या प्लम्बर हो, ये जब तक बेकार हो तो ये रोना रोते रहते हैं। जिस दिन इनको काम मिलता है काम करते नहीं हैं, और बस ये काम पे जाते नहीं थे, पैसे लाते नहीं थे, तो घर में जो फाका था वो वैसे ही रहा।
<laughs>
ये है कि पहले अफगानिस्तान में था फाका, अब हिंदुस्तान में आ गया, बम्बई शहर में आ गया, और हफ्ते में तीन दिन जो है वो फाका चलते ही रहता था।
जी। ओहो हो।
और मुझे फोर्स किया जाता था कि मैं जाके अपने वालिद से जो किसी मस्जिद में पड़े रहते थे उनसे जाके कुछ भीख मांग के लाऊं।
हम्म।
तो कमाटीपुरा से लेके मैं डोंगरी जाता था एक मॉस्क में जहाँ वो पढ़ाते थे, उनसे जाके कुछ दो रुपए या तीन रुपए या चार रुपए उनसे मांग लाता था।
हम्म।
तीन ही रुपए मिलते थे मोस्टली, वो लेके वहाँ से आता था। मेरे वालिद कहते थे मैं कहाँ से लाऊं, मेरी खुद अपनी तनख्वाह चार पाँच रुपए है, मैं तुम्हें कहाँ से दूँगा।
जी।
और वो ला के मैं घर में आटा लाता था, दाल लाता था, वो घासलेट लाता था और हमारे घर में खाना बनता था। इस तरह ज़िंदगी गुजरी है और ये मुसलसल मैट्रिक करने तक यही हाल रहा।
जी।
मतलब कभी भी हफ़्ते भर हमने पेट भर के खाना खाया नहीं सर।
और पढ़ाई?
परेशानियों के बीच में पढ़ाई होती रही। अच्छा वालदा ये चाहती थी कि मैं पढ़ूं और एक अच्छा मुस्लिम भी बनूं। नमाज़ पढ़ने के लिए अक्सर भेज दिया करती थी। कौन वो जो आदमी बगावत ज़िंदगी में जो मन में पलती है तो वो कहाँ मंदिर और मस्जिद की तरफ़ कदम बढ़ते हैं?
जी।
वो किसी और जगह चले जाते थे वो। मैं
कादर साहब, आपने बताया कि इस तरह के मुश्किल हालात में आपका बचपन बीता, तो पढ़ाई का माहौल जैसा आप बता रहे हैं होता नहीं था।
वो वो ज़िम्मेदारी भी देखिए, मैं यहाँ पर एक माँ का कैरेक्टर कैसा होना चाहिए, वो आपको बताने जा रहा हूँ।
जी। जी जी।
मेरे मोहल्ले के जो दूसरे साथी थे, कोई किसी कारखाने में काम करता था, पतरे के, कोई थैलियाँ काटता था, कोई पता नहीं दर्जी की दुकानों में काम करते थे तो चार पाँच रुपए रोज वो कमा लिया करते थे। तो उन्होंने मुझसे कहा कि तुम कहाँ बेवकूफ़ी जैसी हरकतें करते हो, ये पढ़ाई और ये छोड़ना यार, तू कोई अमीर बाप का बेटा है, चल हमारे साथ काम करते हैं, चार पाँच रुपए रोज मिलेगा, कम से कम ये घर में चूल्हा तो रोज जलेगा।
हम्म।
मैं भी उनकी बातों में आ गया, मैंने किताबें उठा के साइड में फेंक दी और नीचे अपने थर्ड फ्लोर पे हमारा घर था और थर्ड फ्लोर से मैं उतरने लगा।
जी।
जैसे ही थर्ड फ्लोर से मैंने एक सीढ़ी नीचे पैर रखा, एक हाथ मेरे कांधे पे आया सर। एक हाथ जिसने ग्रिप पकड़ी जैसे रोकने के लिए। मैंने मुड़ के देखा मेरी वालदा खड़ी थी और उसके चे मेरी वालदा बहुत खूबसूरत माशाल्लाह कद्दावर औरत थी, बहुत टॉल ब्यूटीफुल माँ, ऐसी माँ जिसकी शक्ल मैं कभी भूल नहीं पाया। मुझे मुस्कुरा के कहने लगी, मैं जानती हूँ कि तू कहाँ जा रहा है, तू जा रहा है कि इनके साथ जाके तू वो चार पाँच रुपये कमाए, लेकिन एक बात बता दूँ बेटा कि ये जो चार पाँच रुपए तू लाएगा, इससे हमारे घर की गरीबी दूर नहीं होगी। ये जो आज तू चार पाँच कमाएगा, ये चंद बरसों बाद जाके मुश्किल से आठ रुपए बन जाएँगे। हमारे घर की गरीबी ये चार पाँच और आठ रुपए से नहीं जाएगी बेटा। मैं ज़्यादा पढ़ी लिखी हूँ नहीं, मगर इतना ही बता सकती हूँ कि हमारे घर की गरीबी अगर कोई चीज़ हटा सकती है तो वो सिर्फ़ तेरी पढ़ाई है।
क्या बात,
ज़िंदगी की हर दुख से है, हर मुसीबत से मैं लड़ लूँगी, तू कुछ मत कर, तू अपने गम सारे मुझे दे दे, तू सिर्फ़ पढ़।
क्या बात,
और उसने जिस अंदाज से लफ्ज़ ये पढ़ कहा, वो लफ्ज़ शीशे की तरह मेरे सर से लेके मेरे रोम रोम में ऐसे उतर गया। मुझे लगा किसी ने पिघलता हुआ शीशा मेरे अंदर डूँगे डाल दिया। और उसके बाद मैं वापस पलटा, मैंने किताबें उठाई और उसके बाद कभी भी पढ़ाई से मैंने मुँह नहीं मोड़ा।
क्या बात।
तो ये मेरी ज़िंदगी में मेरी माँ का बहुत बड़ा दान है, उपकार है, एक गिफ्ट है मेरी माँ की तरफ़ से कि उन्होंने मेरे अंदर वो जोश पैदा कर दिया कि गम से क्या डरना है। और उसी को मैंने मुकद्दर का सिकंदर में लिखा था कि सुख को ठोकर मार, दुख को गले लगा, तकदीर तेरे कदमों में होगी और तू मुकद्दर का बादशाह होगा।
सही।
बेटे, इस फकीर की एक बात याद रखना, ज़िंदगी का अगर सही लुत्फ उठाना है ना तो मौत से खेलो। सुख में हँसते हो तो दुख में कह लगाओ, ज़िंदगी का अंदाज बदल जाएगा। बेटे, ज़िंदा है वो लोग जो मौत से टकराते हैं, मुर्दों से बदतर हैं वो लोग जो मौत से घबराते हैं। सुख को ठोकर मार, दुख को अपना। अरे सुख तो बेवफा है, चंद दिनों के लिए आता है और चला जाता है, मगर दुख दुख तो अपना साथी है, अपने साथ रहता है। पहुँच ले आँसू, पहुँच ले आँसू, दुख को अपना ले। अरे तकदीर तेरे कदमों में होगी और तू मुकद्दर का बादशाह होगा। हंस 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 बेटा, हंस और हंस और हंस, कहकहे लगा।
ये मेरी माँ की देन थी सर, और मैंने ज़िंदगी के हर दुख को झेला और दुखों से खेलने लगा।
क्या बात
खेलते खेलते फिर खेलना भूल गया, गम तलाश करता था, फिर गम मुझसे दामन बचा के भागते थे कि ये आदमी तो हम ही को कत्ल करता है।
क्या बात है।
और मैं फिर पढ़ाई में लगा रहा और गमों की तलाश में रहा।
कितना मुश्किल होता था ऐसे माहौल के बीच में।
शुरू में तो बहुत दिक्कत हुई, लेकिन जब इन चीज़ों की आदत पड़ने लगी तो बहुत मज़ा आने लगा। एक आदत बदल गई कि ज़रा आज परेशानी है कल नहीं है, तो फिर वो मज़ा नहीं आता था ज़िंदगी में, खोखलापन लगता था कि आज परेशानी क्यों नहीं है, वो जो मेरे रोज़ की साथी थी आज क्यों नहीं है। She became like my girlfriend actually.
क्या बात है।
परेशानी मेरे गर्लफ्रेंड बन गई थी और मैं उसके साथ सारी ज़िंदगी मैंने गुजारी है।
<laughs> बचपन के जिस इलाके का आप जिक्र कर रहे हैं Kader Khan साहब, वहाँ चारों तरफ बहुत सारे थिएटर्स भी हैं जहाँ फिल्में दिखाई जाती रही होंगी।
नहीं, फिल्में वगैरह मैंने कभी देखने का इत्तेफाक, ईद के रोज़ कभी जब ईदी मिल जाती थी, एक एक रुपया कुछ लोग देते थे, उसमें बाज़ औक़ात की ऐसी मुसीबत हो जाती थी कि मैं जिन हाथ में पैसे होते थे वो मैं किसी से मिला लेता था, इत्तेफाक से भूल बाई चांस वो पैसे मैं उनके हाथ में रख के चला जाता था।
जी। ओह,
तो कई ईदों में ऐसा भी हुआ कि मैंने अपनी ईदी किसी और के हाथ में टिका दी।
अरे रे रे,
फिर मैंने मेरे चौकन्ना हुआ कि नहीं ये तो गलत काम है यार, अपनी कमाई जो है अपने पास रखनी चाहिए। तो फिर वहाँ पर प्ले हाउस जो है जगह, जहाँ पर सब थिएटरों की जगह है, वहाँ पर एक टॉकीज थी, वहाँ पर वो कुछ आठ आने की कुछ टिकट होती थी, वो मिल जाती थी, तो उसमें जाके कोई भी फिल्म देख लिया करते थे ईद के दिन।
क्या बात है। तो बचपन की देखी कौन सी फिल्में हैं जो आपके जहन में अभी भी हैं?
बाबूराव भगवान की बहुत फिल्में हैं, नाडिया जॉन का उसकी बहुत सारी फिल्में हैं।
हाँ,
पहली फिल्म जो रेगुलर मैंने देखना शुरू की थी वो थी आन,
क्या बात है, महबूब खान।
महबूब खान साहब की, और वो फिल्म मैंने कई बार देखी और उस फिल्म ने मुझे बहुत इंस्पायर भी किया था। आन देखी, फिर थोड़ा सा जब दसवीं क्लास तक पहुँचा तो या नौवीं तक तो नया दौर देखी।
वाह।
नया दौर तो बहुत इंस्पायर हुआ और वो मेरे अंदर छा भी गई वो फ़िल्म। और उस फ़िल्म को मैंने कई बार देखा, वो मेरे मकसद की फ़िल्म लगी मुझे। फिर उसके बाद मोतीलाल की एक फ़िल्म थी छोटी छोटी बातें।
क्या बात है, खुद की प्रोड्यूस की हुई थी वो।
हाँ सर, वो क्या फ़िल्म थे सर। वो कि एक आदमी जो है सुख कहाँ कहाँ तलाश करता है, बच्चों की मुस्कुराहट में, फैमिली के चाहत में, उनके सुख में। लेकिन वो सब कर लेने के बाद एक दिन थक के जब अकेला बैठता है तो लगता है कि वो अकेले ही बैठा हुआ है।
वाह।
लोगों को बुलाने के लिए उसे बहुत रिश्वत देनी पड़ती है।
सही।
सारी ज़िंदगी इंसान रिश्वत ही देता रहता है। बच्चों को जब तक वो उनके खिलौने ला के न दे, वो बच्चा आता नहीं है पास में।
बिल्कुल।
और अगर बीवी को या किसी को भी या बहन को जब तक उसके वो चीज़ ला के न दो तो वो आपके करीब नहीं आते वो लोग। और आपके पैर छूकर या आपके गले लगाकर आपकी बलाएँ लेकर वो खुश होकर अपने कमरे में चले तो जाते हैं, बट पाते कुछ नहीं, हम कुछ नहीं पाते। और आखिर में दुनिया में देखते हैं कि हम वही वो तन्हा बैठे हुए हैं जो पहले थे सो अब भी हैं।
क्या बात है।
यही बात है, कहानी छोटी छोटी बातों में है, इसको इंसान जो है नजरअंदाज कर जाता है।
ये तमाम फ़िल्में आप देख रहे थे और आप बता रहे हैं कि आपको इंस्पायर कर रही थी ये फ़िल्में, लेकिन क्या किसी तरह का कोई क्रिएटिव शौक अंदर अंदर पैदा हो रहा था इन फ़िल्मों के ज़रिए, पढ़ाई से इतर?
हाँ, एक ही मैं रात को मगरिब और ईशा की नमाज़ के बीच में करीब नौ बजे के वक्त हमारे घर के सामने कब्रिस्तान था, इसराइली कब्रिस्तान।
जी।
अच्छा, इसराइली की जो कब्रें होती हैं वो कंक्रीट की बनी हुई होती हैं। वहाँ जाके बैठ जाया करता था और बैठकर दुनिया में, ज़िंदगी में जो भी देखता था वो चीख चीख कर तन्हाई में बकता रहता था, अंधेरे में।
अच्छा। हम्म हम्म।
अच्छा लगता था, ऐसा लगता था पता नहीं मैं किससे अपनी किसकी अदालत में खड़ा होकर किससे क्या बगावत कर रहा हूँ।
हम्म।
एक अनदेखा से एक कोर्ट रूम था, बगैर समझा हुआ, कब्र की किसी मुंडेर पे बैठकर और किससे शिकायत करता था और क्या बोलता था, कोई सर इंस्पायर नहीं होता था। और दिन में किसी आदमी से इंस्पायर हुआ तो वही जुमले बार बार दोहराता था मैं। तो पढ़े लिखे लोगों को अक्सर देखा करता था मैं, या किसी गरीब आदमी को जिसने तकलीफ उठाई हुई हो, वो तकलीफ उठाने के बाद उसके मुँह से जो जो निकलता था वो मैं दोहराया करता था। तो मैंने एक बार देखा कुछ मुझ पर टॉर्च पड़ी, पता चला एक आदमी कई दिनों से मुझे वॉच कर रहा है। उस जमाने में एक स्टेज के बड़े मशहूर एक्टर हुआ करते थे, अशरफ खान साहब। उन्होंने महबूब खान की फ़िल्म रोटी में काम किया था। वो थिएटर के बहुत बड़े आर्टिस्ट थे और वो बुजुर्ग भी थे वो। उनकी गुजरात में कहीं दरगाह भी है कहते हैं। एक दिन वो रात मेरे पास आए, अच्छे सुबह सुबह दाढ़ी हो गई थी उनकी। बोले बेटा तुम्हें क्या करते रहते हो? मैंने कुछ नहीं सर, मैं ऐसी कुछ भी मन में आता है तो बोल देता हूँ। बोले कौन सिखाता है तुमको?
कोई नहीं। मैंने बोले ड्रामे में काम करोगे? बोला ड्रामा क्या चीज़ सर, मैं नहीं मालूम। बोले अच्छा चलो। अपने आदमी से कहा कल इसे बंगले पे ले आना। तो टॉकीज के सामने गली में अंदर एक लकड़े का एक बंगला बना हुआ था, उसमें रहते थे वो। मुझे बुलाया और मुझे कहा कि पढ़ो।
जी।
मैंने पढ़ा, पढ़ता गया, पढ़ता गया, पढ़ता गया, पढ़ता गया। उनको बहुत पसंद आया। उसने कहा तुम मेरे ड्रामे में मेन रोल कर रहे हो। तो एक ड्रामा था वामिक अजरा, कोई लव स्टोरी थी रोमियो जूलियट जैसी, उसमें एक बच्चे प्रिंस का रोल था।
हम्म वाह,
वो रोल जो है मेन रोल उसी का था, वो मुझे दिया उन्होंने और मैंने किया सर। वो रोल ऐसा हुआ कि मेरी पहली एंट्री ऑडियंस में जो है वो लोगों ने मुझे सर पे उठा लिया और पूरे स्टेज में घुमाया लोगों ने सर, और स्टेज पे घुमा कर लाकर एक छोटे से बच्चे को जिसकी आठ साल उम्र रही होगी लाके स्टेज पे खड़ा किया।
क्या बात,
लोगों ने दुआएँ दी, मतलब हर एक ने अपना बच्चा ही समझा और प्यार से पेश आए। किसी माँ ने अपना दुपट्टा फाड़ के एक पट्टी बाँध दी, किसी माँ ने क्या किया, किसी बहन ने क्या किया, किसी ने आके गले लगा। और एक बड़े मियाँ आए मेरे पास, उन्होंने कुछ एक नोट मुझे दिया, बोले संभाल कर रखो बेटा, ये कल नोट बहुत सारे नोट लेकर आएगा इंशाल्लाह।
क्या बात है। कितनी उम्र रही होगी आपकी तब?
आठ नौ साल।
तो आठ नौ साल की उम्र में इतना स्टेज पर प्यार हासिल हुआ आपको, उससे एक एक दिशा, एक डायरेक्शन मिली?
डायरेक्शन बस ये कि मैं लिखने का एक पता नहीं कहाँ से शौक पैदा हो गया और ड्रामा करने का शौक पैदा हो गया और ड्रामा करने लगा। खुद के ड्रामे लिखता था, क्यों लिखता था कोई कारण नहीं है। और अपने क्लास के लड़कों को, स्कूल के लड़कों को उनसे काम कराता था। ये करते करते मैं उस ज़माने में इलेवेंथ में एसएससी होती थी।
जी।
एसएससी करने के बाद मैं कॉलेज गया, Ismail Yusuf college, first year में। तो फर्स्ट ईयर में गया तो वहाँ पर कुछ ऑडिशन हो रहा था। स्टेज के बड़े नामचीन राइटर श्री प्रबोध जोशी वो बुला बुला कर सब लड़कों का ऑडिशन कर रहे थे कि कॉलेज के लिए ड्रामा करना है। मेरे एक दोस्त ने कहा चलना हम ऑडिशन में जाते हैं। मैंने कहा ऑडिशन क्या होता है? हाँ बोले वो आपकी आवाज़ और डायलॉग डिलीवरी देखेंगे। फिर मैंने कहा मुझे शौक नहीं है। वो ज़बरदस्ती मुझे खैर वो हॉल में ले गया और प्रबोध भाई से कहा कि सर इसको भी ड्रामे में काम करना शौक है, ये शर्मा रहा है। खैर उन्होंने मुझे बुलाया स्टेज पर बड़ी इज्जत से और कहा ये पढ़ो। मैंने पढ़ा तो कहा एक पेज और पढ़ो, एक पेज और पढ़ा, करते करते आठ दस पेज पढ़वा दिए। कहने लगे तुमने ड्रामे में काम किया पहले? और नहीं। कितने काम किया, झूठ मत बोलो। <laughs> मैंने कहा एक भी नहीं किया सर। <laughs> मैंने कहा अपने ही खुद करता था। और वो अच्छा बोले तुमने कितने ड्रामे किए होंगे? मैंने कहा मेरे अपने खुद के कुछ आठ छः सात हो गए हैं।
जी।
तो उन्होंने मुझे कुछ बहादुर शाह जफर के यहाँ एक फ़कीर का रोल दे दिया सर।
हम्म हम्म।
बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। अब वो ड्रामा में पढ़ता था, लेकिन मुझे कहीं लुत्फ नहीं आया, कहीं गड़बड़ थी उस ड्रामे में।
हम्म
तो मैंने तीन चार दिन के बाद उनसे कहा कि पुरोज भाई, एक गड़बड़ है, ये ड्रामे में कहीं झोल लगता है मुझे।
हम्म।
बोले, मुझे खुद लगता है, मगर मुझे समझ में नहीं आ रहा वो झोल है कहाँ पर। तो मैंने कहा, मैं कोई ट्राई करूँ? मैंने करना प्लीज़। मैं स्क्रिप्ट लेकर वो रेस्टोरेंट में बैठा और मैंने लिखना शुरू किया और चार पाँच घंटे में पूरा प्ले रीराइट करके ले जाके उनको सुनाया।
क्या बात है।
वो कहता है, ये तो मेरा ड्रामा ही नहीं है बे, तूने मेरे ड्रामे की ज़िंदगी बदल दी है।
<laughs>
ये ड्रामा से तेरे नाम पर, ताश के पत्ते उसका नाम है सर।
अच्छा अच्छा अच्छा। अखबारों में उसका काफ़ी ज़िक्र हमने देखा है।
हाँ जी जी जी, उन्होंने मेरे नाम कर दिया। और फिर उसके बाद मेरा उनसे ऐसा राब्ता हो गया, वो मेरे उस्ताद थे, मेरे गुरु थे, कि कभी कोई आइडिया उनके जहन में आता था तो मुझे बोलते थे इस आइडिया को लिख, तो मैं लिख दिया करता था। फिर मेरे कोई आइडिया आता था जहन में, बोले लिख, मैं लिख दिया करता था। फिर उनको कोई गुजराती प्ले होता था, मुझे कहते थे कि इसको हिंदी कर, मैं हिंदी कर दिया करता था। एक बड़ा मेरा मशहूर ड्रामा है तीन बंदर, वो मैंने लिखा तो उन्होंने कहा कि इसको पहले मैं गुजराती में करता हूँ, तो उन्होंने उसको गुजराती में किया, फिर मराठी में भी किया तीन शाहणे के नाम से। और बस यही सिलसिला हमारा शुरू हुआ। उस्ताद से दोस्ती हो गई, उस्ताद ने अपना दोस्त बना लिया। पढ़ते पढ़ते उन्होंने मुझे पूछा कि अच्छा तू तू पढ़ता किसको है, किससे इंस्पायर है तू राइटिंग में? मैंने कहा मैं किसी को नहीं पढ़ा। कहता पढ़ना ज़रूरी है, you have to make somebody some writer as your main hero.
जी।
कोई भी राइटर हो उसको एक राइटर पे तो अपनी कलम रखनी पड़ती है, बैसाखी की तरह होता है वो।
जी।
मैंने कहा मैं किसको पढ़ूं, मुझे कुछ मालूम नहीं है। तो उन्होंने मुझे रशियन राइटर्स का कुछ बताया, कहा मैक्सिम गोर्की को पढ़ो और दोस्तोवस्की को पढ़ो और चेखॉफ को पढ़ो। मैंने मैक्सिम गोर्की की नॉवेल माँ द मदर ला के पढ़ा।
हम्म।
उसको पढ़ने के बाद मुझे लगा कि यार ये कहानी तो मेरी ज़िंदगी की कहानी लिख दी है उन्होंने, और उनकी राइटिंग मेरे बहुत करीब लगी, तो बगैर पढ़े मुझे ऐसा लगा कि मैंने इनको पढ़ लिया।
सही है। वाह, बहुत सही।
तो ये कुदरत की देन होती है कभी कभी। अगर आप कभी काम करते हैं तो मैंने ज़िंदगी में जो कुछ पाया वो देन में पाया है। मैंने स्ट्रगल करके, मेहनत करके, किसी की पीछे लग कर ऐसा नहीं पाया, ये मुझे देन में मिली है सब कुछ।
जी।
शायद फ़कीरों की औलाद रहा हूँ इसलिए फ़कीरी में मिल गई ये बातें, और बस इसी तरह ही ज़िंदगी गई। खैर करते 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 ड्रामे कॉलेज में, और कॉलेज में ड्रामे करने लगा। उस ज़माने में भी इतना पॉपुलर हो गया जो मतलब वहाँ भी कॉलेज के लड़के लड़कियाँ मुझे देखने आया करते थे कि Kader Khan क्या होता है, और मुझसे ऑटोग्राफ बाकायदा मेरे लिया करते थे।
<laughs> जी जी।
तो मैं कभी आज ऑटोग्राफ किसी का साइन करता हूँ तो मुझे वो दिन याद आते हैं जब मैं किसी कॉलेज के स्टेज पर या किसी कॉलेज के स्टेज पर बैठा हुआ हूँ और किसी का ऑटोग्राफ साइन कर रहा हूँ और कोई बच्चा है, कोई कॉलेज का लड़का या लड़की मेरे ऑटोग्राफ ले रही है, तो वो अभी तक मेरे जहन से गया नहीं है वो सब।
वाह। सही है।
करते करते बहुत सारे वो जीते और बहुत, अब फिल्म वालों में वो बड़ी ज़बरदस्त वो फैल गई कि ये वाहिद आदमी है, जिन लोगों को काम नहीं आता है वो तो 24 घंटे फिल्म लाइन में पड़े रहते हैं, ये एक आदमी है इसको काम आता है, राइटिंग भी आती है, एक्टिंग भी आती है, ये फिल्म लाइन में क्यों नहीं आता। एक कंपटीशन था, ऑल इंडिया ड्रामेटिक कंपटीशन जागृति, वो जागृति के मैंने अपनी एंट्री नहीं भेजी, तो जो उसके कंपटीशन कराने वाले थे वो लोग मेरे पास आए कि सर आप अपना एंट्री भेजिए, आप नहीं आएंगे तो आपके जैसे इंडिया के दूसरे कॉलेज और संस्थाएं भी नहीं आएंगी, क्योंकि आपका नाम सुनकर लोग आ जाते हैं। मैंने कहा यार छोड़ो ना, क्या मैं बहुत अवार्ड अवार्ड जीत चुका हूँ, अब मेरा मन नहीं करता है। उन्होंने कहा नहीं प्लीज़ आप करो, इसमें कुछ कैश इनाम भी है, पंद्रह सौ रुपये भी है। पंद्रह सौ रुपये मैं ज़िंदगी में इतना पैसे कभी देखे नहीं थे, क्योंकि उस ज़माने में टीचर बन गया था तो तीन सौ रुपये तनख्वाह थी मेरी।
जी।
तो मेरे कलीग्स जो थे, शफ़ी नामदार, ये सब मेरे अंडर काम करते थे, शफ़ी नामदार, भरत कपूर, मुश्ताक मर्चेंट, इन्होंने कहा कि नहीं यार भर दो एंट्री। खैर मैंने फॉर्म भर दिया, उन्होंने मेरी फीस भी भर दी और मैं कंपटीशन में गया अपना प्ले लेकर। लोकल ट्रेन उस ड्रामे का नाम था।
जी।
लोकल ट्रेन को उस रात के कंपटीशन में best play, best writer, best actor, best supporting, जितने अवार्ड थे सारे प्ले के मिल गए मेरे, और पंद्रह सौ रुपये भी मिल गए थे।
वाह वाह।
अब लाइफ में पहली बार पंद्रह सौ रुपये से मुलाकात हुई है, यानी मतलब तीन सौ रुपये पहली तारीख को देखता था, फिर वो बढ़ जाते थे घर में, उससे बढ़ के कभी देखा ही नहीं था मैंने। लेकिन वो पंद्रह सौ रुपये हजार के ऊपर इम्पॉसिबल। तो मैं, मेरे पैर ज़मीन में पड़ नहीं रहे थे सर। मैंने सोचा कि यार मैं जिंदा हूँ या कोई ख्वाब देख रहा हूँ। उस कंपटीशन में जजेस जो थे वो फिल्म वाले थे। श्री नरेंद्र बेदी वो आए और उन्होंने आके मुझसे कहा, कामनी कौशल भी थी, कि आप फिल्म लाइन में क्यों नहीं आते?
जी।
अब मेरा पहले ही लफ्ज ये मुझसे नहीं, मेरा कोई दिमाग खराब है। तो कहा कि हम लोगों का दिमाग खराब है।
<laughs> जी।
मैंने कहा नहीं सर, मैं ये नहीं है, लेकिन मन नहीं करता कहीं। उन्हें देखो मैं एक फिल्म बना रहा हूँ, नरेंद्र बेदी ने कहा, उसका नाम है जवानी दीवानी, वो आपको लिखनी होगी, उसके डायलॉग आपको लिखने होंगे। मैंने कहा मुझे नहीं मालूम डायलॉग कैसे लिखते हैं। बोले ड्रामे में जो लिखा था सब डायलॉग ही थे ये। खैर उन्होंने मुझे बुलाया और उस फिल्म के डायलॉग मुझसे लिखवाए। डायलॉग लिखे मैंने।
अब जो काम उन्होंने शूटिंग महीने भर बाद रखी थी, मेरे सीन सुनने के बाद उसमें कुछ रणधीर कपूर को बलराज साहनी कहते हैं, अगर आप मेरी बहन से शादी करनी है तो अपने बाप को बुला के लाओ। अब इनके वालिद साहब तो है नहीं, तो ये किसी सत्यन कपूर को बोलते हैं, वो कैंटीन वाला वो इनकार कर देता है, फिर किसी और से कहते हैं, फिर तीन से कहते हैं, कोई नहीं आने को राजी। तो एक को मुश्किल से पकड़ के ले जाता है। अब उसको लेके जाता तो वो इतना बंडल मारता है कि वो उसकी माँ होलिया खड़ी कर देता है। इतने में घंटी बजती, दूसरा फादर भी आ जाता है।
<laughs> बढ़िया।
इतने में तीसरे यहाँ ये जो सीन लिखा, ये इतना इतना पसंद आया उन लोगों को। और उसके बाद जो है उन्होंने वो मुझे उसमें उस शूटिंग को जो उन्होंने डेढ़ महीना महीना डेढ़ महीने बाद रखी थी, कुछ हफ़्ते भर बाद शूटिंग रख दी। अब वो शूटिंग रखने के बाद इंडस्ट्री में एक वावेला मच गया कि एक नया राइटर आया, लिखता तो अच्छा है, मगर जिस तरीके से वो डायलॉग बोल के सुनाता है, एक्टरों के लिए करना एक चैलेंज हो जाता है।
आहा, क्या बात है।
इसने एक एडिशन कर दिया मेरे लिए और इसकी वजह से Kader Khan Kader Khan बन गया।
हम्म।
इस प्रोग्राम में आपके साथ अपनी यादें बांट रहे हैं अभिनेता लेखक Kader Khan.
अब उस जमाने में क्या था कि मेरे स्कूल के स्टूडेंट जहाँ पढ़ाता था मैं, वो बच्चों को मुझसे इतना लगाव हो गया था कि वो मेरे बगैर उनको क्लास में जाना अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि उनको मैं सब पढ़ाता था, applied mechanics, geometrical machine drawing, और मेरा कुछ जो सब्जेक्ट नहीं था वो भी पढ़ा दिया करता था, मैथ्स, साइंस, क्योंकि अक्सर लोग जो हैं वो ट्यूशन के लिए बोलते हैं गरीब लोग कहाँ से ट्यूशन लेंगे, और मैं फ्री में उनको पढ़ाया करता था सुबह शाम को, तो वो उन बच्चों को मेरे साथ दोस्ती सी हो गई थी।
लेकिन Kader Khan जो स्टेज के नामी आर्टिस्ट थे और अब फिल्मों में राइटिंग की तरफ कदम बढ़ा रहे थे, वो साइंस के भारी भरकम सब्जेक्ट्स पढ़ाते हुए कैसे लगते होंगे?
मैं जो भी काम करता था बहुत दिल से करता था।
जी।
वो लड़के कभी तसव्वुर ही नहीं कर सकते थे कि ये आदमी फिल्म में कैसे काम कर सकता है।
क्या बात है।
<laughs> तो मैं जहां का जाता था वैसे हो जाता था।
<laughs> जी। वाह वाह,
इंसान को फितरत में पानी की तरह होना चाहिए सर, जिस बर, जिस बर्तन में डालो उस शक्ल का हो जाए वो।
क्या बात, बहुत बढ़िया।
तो पानी की शक्ल फितरत का था मैं, अगर टीचर हूं तो टीचर हूं, और फिर वो एक्टिंग की झलक नजर नहीं आती थी, और अगर एक्टर हूं तो एक्टर हूं, उसमें टीचर की झलक नजर नहीं आती, और अगर राइटर हूं तो सिर्फ राइटर हूं, और उसमें एक्टर नजर नहीं आता था।
वाह।
तो अब वो बच्चे रोजाना मुझसे आके, मैंने कहा, मैंने बेटा मैं क्या करूं, मुसीबत है। खैर मैंने अपना काम ख़त्म किया और अपना बैग वैग झोला था मेरे पास, उसको अपने फाइलों से भरा और मैं जाने की तैयारी में था कि गेट पे एक और प्रोड्यूसर ने रोक लिया मुझे। बोले सर हमारी एक फिल्म तो आपको लिखनी पड़ेगी। मैंने कहा भाई मैं नहीं कर सकता, ये मेरे बस की बात नहीं, फिल्म लाइन, मेरे स्टूडेंट मेरी जान ले लेंगे, वहाँ मर रहे हैं बेचारे। उन्होंने एक लिफाफा मेरे हाथ में रख दिया। लिफाफा थोड़ा मोटा सा था, थोड़ा ईमान डगमगाने लगा।
<laughs>
साइड में जाके जब मैंने गिने तो वो कुछ बीस हज़ार रुपये थे सर।
ओहो।
बीस हज़ार रुपये एज साइनिंग अमाउंट जिस आदमी को अभी पंद्रह सौ रुपये उस फ़िल्म के भी पंद्रह सौ मिले मुझे।
जवानी दीवानी के भी पंद्रह सौ मिले।
पंद्रह सौ ही मिले।
ओहो।
ये पंद्रह सौ पता नहीं क्या मेरे साथ में कुछ जुड़ा हुआ था कि उस अवार्ड के भी पंद्रह सौ और उसके भी पाँच पाँच सौ रुपये के तीन इंस्टॉलमेंट दिए थे।
जी जी।
मगर ये पहली बार बीस हज़ार रुपये।
बहुत बड़ा अमाउंट।
और क्या तब तसव्वुर नहीं कर सकते सर। मैं मैं चकरा गया और मैंने कहा ठीक है, मैं हफ़्ते भर में लिख दूँगा, उसके बाद मेरी छुट्टी करना।
<laughs>
उन्होंने कहा, आप जो करना, आप आप और director जाने, उसके बाद। तो वो फ़िल्म थी खेल खेल में। रवि टंडन उसके director थे।
रवीना टंडन के फादर।
जी मेरा उसका बहुत मतलब बहुत पुराना रिश्ता है। अब वो करके मैं बारह पंद्रह दिन में मैं काम ख़त्म करके जब जाने लगा तो तीसरे प्रोड्यूसर ने रोक लिया। उन्होंने कहा, मेरी फ़िल्म किए बिना तो तू जा नहीं सकता है। इब्राहिम नाडियाडवाला सर।
ओहो हो।
रफू चक्कर बना रहे थे वो।
सब तूफानी फ़िल्में आपने लिखी हैं उस दौर में।
<laughs> उसके मुझे कुछ पच्चीस हज़ार मिले। अब इसी तरह जब मैं जाने का नाम लूँ तो कोई प्रोड्यूसर आ जाए, करते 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 करते। एक दिन मनमोहन देसाई से मुलाकात हो गई। मनमोहन देसाई बड़े परेशान थे। कह देख भाई, मैं तेरे को एक बात क्लियर बोलता हूँ। लैंग्वेज लिख के इधर लाएगा तो मैं पेपर फाड़ के ना वो बत्ती बना दूँगा उसको।
हम्म।
मुझे बड़ा ख़राब लगा यार। मैंने कहा, पहली बार किसी ने मुझसे बदतमीजी से कोई बात की है। और मैंने कहा, मैंने कभी अच्छा लिख दिया तो? तो कहे, मैं तेरे को सर पे बिठा के नाचूँगा।
वाह वाह। मनमोहन देसाई स्टाइल का डायलॉग था ये।
ये पहली बार मैंने किसी चैलेंज को कबूल करके राइटिंग की।
जी।
वो फ़िल्म थी रोटी।
रोटी, साल उन्नीस सौ चौहत्तर।
और उसके डायलॉग मैंने लिख के उन्होंने मुझे पहले क्लाइमेक्स लिखने को दिया था।
हाँ बेटे। बिजली बिजली नहीं!
हाँ?
बिजली!
हाँ मेरे सफ़र के लिए रोटी लाई है ना? ज़िंदगी भर इसी के पीछे तो भागता रहा हूँ। पता नहीं वहाँ भी जाके मिलेगी कि नहीं। ऐसा नहीं कहते। पापा मैं मैं वहाँ जाऊँगा। वो मुझे नहीं मिलेगा। लेकिन उसे कहीं ना कहीं से ढूंढ निकालूँगा और उसे कहूँगा देख इंसान को दिल दे जिस्म दे दिमाग दे लेकिन ये कमबख्त पेट मत दे। उसे पेट देता तो उसे भूख मत दे। उसे भूख देता तो दो वक्त की रोटी का इंतज़ाम करके भेज वरना तुझे इंसान को पैदा करने का कोई हक नहीं है।
क्लाइमेक्स लिख कर मैं तीसरे दिन उनके गली में गया। खेतवाड़ी में उनका मकान था तो वो घर के बाहर ही बच्चों के साथ वो क्रिकेट खेलते थे।
क्रिकेट खेलते थे। बड़ा मशहूर है ये उनके बारे में कि वो।
हाँ मैंने हमेशा। तो एक बार मुझे उन्होंने देखा दूर से तो गाली दे के बोले, साले को ये इसको लगता स्क्रिप्ट समझ में नहीं आई है। <laughs> मैंने कहा, आपने गाली क्यों दी मुझे? बोले, कौन बोला गाली दिया? मैंने कहा, सर, मैं लिप्स रीड कर सकता हूँ, <laughs> होंठ पढ़ सकता हूँ मैं। तो उन्होंने ये कैरेक्टर जो है नसीब में हीरोइंस का बना दिया था सर।
जी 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 जी।
वहाँ भी हीरोइन जो है वो वहाँ वो लोग क्या बोलते हैं या उनको पढ़ लेती हैं और लिप रीड करती हैं, फिर वो एक होटल से दूसरे होटल जो है वो वायर पे लटक के जाती हैं।
लिप रीड करती हैं। जी।
मैं काय को आया तू? मैंने कहा, तुमने डायलॉग बोला था ना क्लाइमेक्स। तो बोले कि अभी क्या तकलीफ है तेरे मैंने सुनाने को आया हूँ। पागल हो गया क्या? पंद्रह दिन तो लोग को पूछते पूछते लगता है। मैंने हमें लिख के लाया हूँ।
कितने दिन हुए थे?
तीन दिन।
तीसरे दिन पहुँच गए थे आप?
मैं गया उनके साथ, उन्होंने क्रिकेट बैट फेंका और मेरे साथ अंदर गए। मैंने इनको सुनाया तो वो खड़े हो गए। उसके बाद कूद के वो सोफे पे आ गए। <laughs> पूरा सुनने के बाद बोलते हैं, एक बार और सुना, एक बार और सुना, एक बार और सुना, और उसके बाद उन्होंने उसको रिकॉर्ड कर लिया और चिल्लाने लगे और दीवाना बार वो चिल्लाने लगे। कभी मुझे पपी करते हैं, कभी मेरे बाल नोचते हैं। <laughs> वो उनके समझ में नहीं आ रहा था वो क्या करें। वो आदमी पागल हो गया।
ये क्या हो गया?
उस आदमी को मैंने पहली बार पागल देखा और मैंने जिंदगी में किसी भी वाकई कोई आदमी कहता है ना किसको जुनून होता है काम के पसंदीदा का, वो पसंद करने के बाद वो दीवानों की तरह और उसने अपनी बेगम को बुलाया, जीवन हे बघ काय कर लेना है, और वो क्या दुनिया भर का वो वावेला मचा दिया उन्होंने।
हम्म हम्म।
वो जीवन भाभी आई, हमारी वो देवी थी वो, उन्होंने सुना और सुनने के बाद रो पड़ी वो। बोले ये क्लाइमैक्स की वजह से मेरा आदमी गुज़िश्ता छः महीने से परेशान है, तुमने तीन दिनों की प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। और मेरे बड़े प्यार से मनमोहन से अंदर भागा और वो ज़माने में पोर्टेबल टीवी आया था, वो मुझे ला के तोहफे में दिया, बोला ये तू रख।
जी।
फिर एक सोने का ब्रेसलेट ला, वो मेरे हाथ में बांध दिया और इक्कीस हज़ार रुपया मेरे को वो दिया, तोहफा दिया, ये रख।
जी।
ये काहे के लिए मैं? अरे रख। अच्छा अभी प्राइस बोलते रहा कितना है? मैंने कहा सर मैं लेटेस्ट फिल्म में भी पच्चीस हज़ार।
<laughs>
मनमोहन देसाई का राइटर पच्चीस हज़ार, एक लाख पच्चीस हज़ार।
ओ हो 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 क्या बात है,
किधर है जिंदगी सर? तीन सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये, इक्कीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, एक लाख पच्चीस हज़ार। दो गुने से भाव बढ़ा दिया, फिर कौन लौट के आता है?
क्या बात है।
फिर लोग ले गए, ले गए, फिर नहीं आया।
अपनी यादें आपके साथ बांट रहे थे लेखक अभिनेता Kader Khan और उनके साथ बात कर रहे थे यूनुस खान। अपनी जिंदगी का और फिल्मों का सफर और उनके साथ जुड़ी हुई यादें Kader Khan की बहुत सारी हैं जो समेट के आप तक पहुंचाना एक प्रोग्राम में मुमकिन नहीं है। प्रोग्राम यहीं पे रोकना पड़ेगा इस वादे के साथ कि अगले हफ्ते Kader Khan आपके साथ फिर जुड़ जाएँगे और आपके साथ बांटेंगे अपनी यादें।
रिकॉर्डिंग इंजीनियर थे शशांक काटदरे और जे टी महाजन। और इस प्रोग्राम की प्रस्तुतकर्ता थी कल्पना शेट्टी।
आज पिटारा लाया था।
Ujale Unki Yaadon Ke.
बाकी छह दिन होते हैं छह और मजेदार प्रोग्राम, यानी हर दिन सुनते रहिएगा पिटारा।